आपने अक्सर सुना होगा कि भारत में हर मर्ज की दवा जड़ी बूटियों में मौजूद है और देश के अलग-अलग हिस्सों में ये जड़ी बूटियां पाई जाती हैं कुछ चीजे ऐसी हैं जो बेहत सस्ती हैं और उनका काम लाजवाब है चाहें बीमारी हो या फिर इलाज हमारी सेहत और कई शरीर में होने वाली कई समस्याओं का बजार में मनहगे से मनहगा और सस्ते से सस्ता इलाज मौजूद है अगर बात करे कुछ बीमारियों के सस्ते इलाज की उनमें से एक है चुना जो न केवल सहतमंद है बलकि हमारे शरीर से कई बीमारियों को दूर करने में लाबकारी भी है चुना में पाए जाने वाले कैल्षियम कार्बोनेट और कैल्षियम मैगनीस कार्बोनेट जैसे तत्व हमारे शरीर की हड्यों को जरूरी कैल्शी, यम प्रदान करते हैं जिससे हमारी हड्या मजबूत होती हैं, चूने का इस्तेमाल आयूर्वेद युनानी और एलूपेथी समेथ हर इलाज पद्धती में होता चला आ रहा है। हाला कि बहुत से लोग इस बात से अंजान हैं कि चूना कैसे खाया जा सकता है। चूने को कई तरीकों से खाया जा सकता है आप इसे पानी में मिला कर जूस में डाल कर खाया पी सकत हैं अगर आप भी चूने के फाइदे से अंजान हैं तो हम इससे जुड़े ऐसे पांच फाइदे बताने जा रहे हैं जो आपकी सेहत को दुरुस्त रखने में काम आएंगे. हड्डिया होती हैं मजबूत. हमारे शरीर में कितनी हड्डिया हैं इस बात को सभी जानते हैं और इन्हीं किस चीज की जरूरत होती है इसके बारे में भी लगभग सभी लोगों को पता होता है. लेकिन अधिकतर लोगों को यह नहीं पता होगा कि चूना हमारी हड्डियों को मजबूत बना सकता है. चूना में पाय जाने वाले कैलशियम कार्बोनेट और कैलशियम मेगनीज कार्बोनेट जैसे तत्वा हमारे शरीर की हड्णियों को जरूरी कैलशियम प्रदान करते हैं जिस से हमारी हड्णिया मजबूत होती है। लंबाई बढ़ाता है चुना, चुना खाने से हर्डिया मजबूत होती है और लंबाई भी बढ़ती है, वे बिच्चे जिनकी लंबाई नहीं बढ़ रही है वह दूद में रोजाना एक गेहूं के दाने के बराबर चुना मिलाकर खाएं ऐसा करने से उनके शरीर में केल्शियम की कमी पूरी होगी और और उनकी लंबाई पर भी असर होगा दिमाग को तेज बनाता है चुना, वे बिच्चे जिनका उम्र के मुताबिक दिमागी विकास नहीं हो पाता या फिर उनहीं चीजों को सोचने समझने में दिक्कत आती है तो उन बच्चों के लिए चुना बेहत फाइदे मन्द चीज साबित हो सकता है बच्चों के इलाज के रूप में गेहूं के दाने के बराबर चुना खिलाएं और रोजाना ऐसा करने से बच्चे के दिमाग पर जल्दी असर पड़ेगा पीलिया में लाबदायक चुना पीलिया की बीमारी होने पर आयूरवेद में चुना को एक बहतरी नुपचार माना गया है अगर थोड़ा सा चुना एक गिलास करने के रस में मिलाकर नियमित रूप से पिलाया जाए तो पीलिया जैसी बीमारी को जल्दी ठीट करने में मदद मिलेगी पुरुषों की कमजोरी दूर करने में असरदार चुना वे पुरुष जो शारीरिक कमजोरी यानी की वैवाहिक जीवन का सुख नहीं पा रहे हैं उन्हें नियमित रूप से डेर या दो साल तक गेहुं के दाने के बराबर चुना खाना चाहिए ऐसा करने से उनकी शारीरिक कमजोरी दूर होगी और उनका वैवाहिक जीवन भी ठीक होगा